नमश्कार, न्यूस्लिक में आपका एक बार फिर से स्वागत है आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कारिक्रम इतिहास के पन्ने मेरी नजर से लेकिन हम लोग अक्सर आजगल कर रहे हैं कि सिर्फ मेरी नजर नहीं देती है मैं बलकि गाइड करता हूँ किसी विशेशगय को उसके साथ नजर रखने के लिए तो आज मेरे साथ तनुजा कोठियार जी हैं जो अमेड कर उनिवर्सिटी में इतिहास कार है मेडेवल हिस्ट्री के बहुत मशूर जानकार और एक्सपर्ट है हम बात करेंगे अभी प्रोवोकेशन है वारणसी में जी हाँ मैं वारणसी बोलता हूँ हलांकि आम तोर पे लोग बातचीत पे काशी बोलते हैं लेकिन काशी विशुनात टेंपल कॉरिडॉर में उसके इनाउग्रेशन के समय मोदी जी ने जो हमारे प्रधानमंत्री हैं अपने भाशन में कहा था कि जब-जब इतिहास में औरंग जेव आया है तो उसके जवाब में शिवाजी खड़ा हुआ है जब-जब कोई और आया है तो हमारे हिंदुों के तरफ से भी कोई राजा खड़े हुए है ये एक स्ट्रेट मेडेवल हिस्ट्री जो हमारा एक बहुत इंपॉर्टन्ट पीरियड है हिंदुस्तान की राजनीती में उसको स्ट्रेट बाइनरी में ढालने का कि इसलामिक पीरियड है ये नहीं देखना कि इसलाम बहुत सेंचुरी से हिंदुस्तान में अलग-अलग तीन रूट से आएं ट्रेड के रूट से आएं सबसे पहले दक्षिट भारत में आएं फिर रूलर्स लेके आये और फिर फाइनली बहुत महत्वपूर्ण है एक सूफी ट्रेडिशन भी एक किसम का इसलाम लेके आया इन सब चीजों के बात नहीं होती है पस ये होता है कि जैसे कि तनुजा जी और हम लोग बात कर रहे थे थोड़ी दर पहले कि या तो अलाओ दिन खिल जी थे या उसके बाद स्रेट अवे औरंग जेब आ जाते हैं और इसमें भी हम सिर्फ उनको उसी धाचे में डालते हैं कि ये लोग आए हमारे हिंदूों के मंदिर तोड़ दिये और अपने मस्जिद बना दिये एक तरह से अपना धर्म को आके हमारे समाज पे हमारे हिंदू समाज पे थौप दिया और अब हमारी बारी है इसको रिडीम करने की हमारे जो मंदिर थे उनके रेस्टोरेशन के लिए हम कैमपेंड करेंगे पिछले 35 साल से ये कैमपेंड चलता रहा है राम जन्म भूमी के कंधे पे ये आंदोलन चला है और आज के हिंदूस्तान में जो भी मुद्दा जो भी डिविसिफ मुद्दा है उसके बुनियाद में अगर हम जाएं तो कहीं ना कहीं हमको राम जन्म भूमी मूवमेंट या उसका जो आंदोलन था उसके जड़ में वो हम पाएंगे तनुजा जी के साथ हम बात करेंगे जिस प्रधान मंत्री ने जिस सहजता के साथ औरंग जेब को हिंदुत वताक्तों के most villainous character के तौर पे पुना एक बार portrait किया जो popular जो impression जो औरंग जेब के बारे में जो फैलाया जाता है जो popularize किया जाता है वो शायद आप लोगों को जो इतिहासकार है जिन्होंने serious study की है औरंग जेब के उससे आपको काफी differentiate करके आप देखते होंगे तो अगर हम straight away आपको ये पूछें कि औरंग जेब वास्तप में क्या थे ना वो villain थे और ना ही वो कोई secular hero थे शायद बीच के gray area में exist करते हैं औरंग ये वा उसी को समझने की ज़रूरत है तो आपकी मदद के साथ मैं खुद और हमारे शोताओं को मैं समझाना चाहता हूँ जी धन्यवाद ये जो आपका जो सवाल है उसको कुछ लेवल पे मैं जिस तरह से हम classroom में बच्चों से बात चाहते हैं मैं वहाँ पर भी ले जाना चाहती हूँ तो पहली बात ये है कि जो हिंदुस्तान का जो इतिहास है जिसे साब से उसको हम तीन भागों में बाटके पढ़ते हैं स्कूलों में भी पढ़ाते हैं एंशेंट हिस्ट्री मीडिवल हिस्ट्री मॉडर्न हिस्ट्री तो उसका जो एक पुराना रूप था उसमें अकसर ये जो समीकरने इस तरह से बिठाया जाता था कि ancient इतिहास जो था, वो Hindu काल का इतिहास था, जो मध्यकाली नितिहास था, वो Muslim काल का इतिहास था, उसके बाद अंग्रेज आ गए, और अंग्रेज जो है, वो भारतिय समाज को आधुनिक्ता की तरफ ले गए, demo अई चरफ तरफ ले गए, और यह जो वो early Colonial historically अंग्रेजोंने जो भारत का इतिहास लिखा उसमें इस तरह के divisions बढ़ए। अब्ये जो जब इतिहास लिखा जाने लगा नीज ईतिहास ने लगा तो उस समें जो British Rajya जिस तरह से बन रहा था उसको अपने बनने की कि अंग्रेजों कि आने की क्या जरूरत पड़ी उसका जस्टिफिकेशन देने के लिए उन्होंने एक तरह से जो मध्यकाल था भारती इतिहास का और खास करके जो मुगल सामराज्य के जो आखरी कुछ साल थे उसको उन्होंने एक ऐसे पीरियड के रूप में बताना शुरू किया कि इसमें त हिस्टॉरियन है उनका भी एक बड़ा फोकस जो है वो औरंगजेब की परसनालिटी के उपर है कि वो किस तरह के राजा थे उनकी दूसरे समधायों के साथ किस तरह के संबंद थे इसके अलावा जो उन्होंने किस तरह से जो है जो मतलब उनका बहुत लंबा समय था जिसमे तो इन सारी चीजों के चलते जो है औरंगजेब हमेशा से एक इंपोर्टन्ट फिगर के तौर पर बने रहे काफी सारी जो डीबेट्स जो मध्यकाली नितिहास की है और जो पर्टिकुलर्ली मुगल सामराजी को लेकर के होती है वो औरंगजेब के उपर सेंटर करती है अगर हम ध्यान से देखें औरंगजेब के काल को एक लंबा काल है सबसे लंबा काल था पूरे मुगल हिप पीरियड है क्योंकि उसके पहले जो है वो बैटल उफ सक्सेशन होती है अपने पिता को उन्होंने कैद किया दक्कन में लड़ाईया हुई भाई के साथ उनका जो यह काल जो है अपने आप मुगल लितिहास में काफी महत्तुपूर्ण काल है जो सत्रवी शताबदी का अंत और अठार्मी शताबदी के शुरुआ कि जो मुगल सामराजे का धाचा है जिसको कि हम एक शुरू में हम मानके चलते थी कि वह बिल्कुल एक केंद्री क्रियत सें तो इस दौरान में अगर हम देखें कि किस तरह से औरंगे फंक्शन कर रहे हैं तो सतीष चंद्रा में बहुत जो एक सीनियर हिस्टॉरियन थे उन्होंने काफी महत्तुपूर्ण काम बिल्कुल वह एक तरह से गुरू है हम सभी लोगों के तो उन्होंने जो पार्टीजन पॉलिटिक्स एक बहुत पहले किताब लिखी तो उसमें उन्होंने आक्च्वल जो हिसाब किताब जब उन्होंने किया तो उन्होंने दिखाया कि औरंगजेब के दरबार में दरसल हिंदू मनसबदार राजपूत मनसबदारों की संख्या जो है वो पिछले कई जो मुगल बादशा थे उनके समय से दरसल ज्यादा थी क्योंकि एरिया बढ़ता जा रहा था जागिर्दारी का जो एलोकेशन है वो बढ़ता जा रहा तो ऐसा कोई हमें कारण नहीं दिखता कि उन्होंने कोई बहुत जबर्दस्ट डिस्क्रिमिनेशन किया हूँ अब करें यह तरफ तो हम लोग आज कि समाज मुस्मा लेबल करें कि यह इसलामी दौर था लेकिन जब कि लोग रूरीजिस प्रोफाइलिंग करें तो उसमें हमको मिलेगा कि लोकल लेवल पर जो डिकल्विन अजोरीटियू कि नॉन मुसलिम थे हिंदू थे क्यूंकि जब प्रॉपएंड़ की तरह जब पड़ते हैं तो एसे जो किताबmeye हुं किताबों को यह को नमबर या छोटी-चोटी हिंदुों के साथ और सिखों के साथ में भी इस बात पर हम लोग बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं दरसल अगर आप देखें गुजरात का इतिहास देखें तो आपको और भी जगों पे जो औरंगजेब के समय का इतिहास देखें तो हमें यह भी पता चलता है कि औरंगजेब जैसे शिया, जैसे बोहरा, जैसे खोजा, हमें बहुत सारे एक सुपी, उनके टार्गेट में हिंदू सिर्फ नहीं थी, हमें पता चलता है कि उनके संबंद इन समुदायों के साथ भी बहुत ज्यादा खराबते हैं, हमें पर्सीकूशन के बहुत सारे इंस्टेंसे हमें मिलत जाते हैं, तो जरसल हमें औरंगजेब का कंपारिजन उनसे पहले वाले जो मुगल बादशाह हैं, उनसे भी करना चाहिए, इस बात में कोई भी संदे नहीं है, कि औरंगजेब का जो रेन है, या जो उसकी परस्नालिटी है, उसमें एक और्थोडोक्सी है, इसमें कोई और जो की एक तरह से यह जो किया जाता है, यह काफी हद तक जो है, अगर हम देखें किस तरह की ओपननेस हमें अकबर के काल में मिलती है, जहांगीर के काल में मिलती है, तो उनके कंपारिजन में और्थोडोक्सी औरंगजेब के पसनालिटी में और उनके डिसिजन में ज्याद जो अन्य समुदाएं हैं, इसलाम की अंडिस्टेंडिंग, इन सारी चीजों में औरंगजेब अपने आपको एक खास जगह पे रख रहे हैं, तो इसमें कोई संदेह नहीं है कि है, लेकिन अकसर होता क्या है कि जब हम एक तरह का पोस्टर बॉय बना देते हैं औरंगजेब को तो पहली बात है कि बात औरंगजेब से शुडूरू करते हैं औरंगजेब करके अकबर तक भी चली जाती है, तो आप सीधा एक वो बना देते हैं, खिल जी तो खेर हैं ही, लेकिन फिर अकबर जिनको हम कहते हैं कि वो एक अच्छे बादशा आते हैं, तीर दीरे करके बात वहां भी पहुँच जाती है, कि आप अकबर रोट को भी बदल दीजे, कि अकबर क्या थे, तो हम यह जो सटल डिफरेंसेज हैं, जो की अंतर हैं, अलग-अलग बादशाहों में, उनके काम करने के तरीकों में, उनकी अंडिस्टैंडिंग में, उन सारी चीजों को हम किनार कार देते चले जाते हैं, इतिहासकार जब पढ़ते हैं इस काल को, तो वो इन सारी चीजों की इंट्रिक्रिसी, इन सारी चीजों की सटलिटी, क्या अंतर था, मतलब अकबर से जहांगीर में क्या अंतर होता है, जहांगीर से शाह जहान में क्या अंतर होता है, औरंग- अगर हम देखें तो लोग जो है ज्यादा ध्यान नहीं देते हैं अगे इन इंट्रिसी पर औरंगजेब का काल जो है वो जिसको कि हम चाइल्ड्स वार कहते हैं वो बतलब वो एक अकीला ऐसा बाच्छा है जुसने अंग्रियस सेना को अक्चुली पराजित किया तो यह चीज कियोंकि हम को अपने सफ्न के दिनों में अपने इतिहास के क्लास कु याद कर रहा था और क्या समझे थे वास मय क्तेems का जो मुसल्मानों के प्रतीज और प्रेजुडिस है जो हमेशा से रहा है उस फ्रेम में और अंग्जेब को फिट किया जाता था पिछले 35-36 सालों से खास्तों से जिस पीरिड में हिंदुसान में कम्यूनलिजम एक बहुत बड़ा मुद्दा बनके आया मेरा परसनल का जो इतना बड़ा विस्तार हुआ जो हमको देखने को मिला जिसकी वज़े से आज हिंदुसान की राजनीती का जो बेसिक जो मूल इवलूशन हुआ है री कॉन्फिगूरेशन जो हुआ है इसके पीछे शुरुवात होती है वारणरसी से खत्म होती है मतुरा से पूरा का पूरा जो और सोमनाथ तो है ही सोमनाथ का तो रेक्टिफिकेशन हो गया वो तो सरदार पटेल ने वहाँ पे कर दिया तो वो एक closed chapter है लेकिन ये अभी भी लाइव चैप्टर है वारणसी टू मतुरा तस लॉंग कॉरिडर बीच में आयोध्या था आयोध्या ऐस बिन आश्क कोरिडर इसमें हमको समझना जरूरी है इस कोरिडर में घुसना हमको बहुत जरूरी है क्योंकि हम औरंगजेब को अगर हम विलेनसली प्रोटे मतलब पोट्रे करें जैसा कि हिंदूतों के ताक्ते करें तो हमको उसी तरह से उसके कॉंट्ररी जो सेकुलर नारेटिव उसमें हमको औरंगजेब को सेकुलराइज शायद नहीं करना चाहिए या नहीं किया जा सकता है तो राइट परस्पेक्टिव इस जो सबसे हिंदूस्तान के जो इसमें हम लोग औरंगजेब को कैसे आप फिट करती है या कैसे सजाएग इसको करने के लिए फिर से मैं थोड़ा सा औरंगजेब को डी सेंटर करना चाहती हूं क्यूंकि हम हमेशा बात जो इसकी जरूरत हमें है उठाया जाता है अक्सर यह हमको सुनने को मिलता है इस पत्रकार कि साब इन्होंने तो हमारी मंदिर तोड़के वहां ग्यानवाफी मस्जिद बना दी और यहां पर हमारी क्रिशन की जन्म भूमी जन्मस्थान को तोड़के यहां पर अपने इदगा खड़ी करते हैं इस बारे में दो तिन बातों को मैं कहना चाहती हूं पहली बात यह कि इदि करते हैं यहां सब्सक्रास को में बहुत सारे समाजों में जो जहां पर बहुत सारे समुदाय रहते हैं इतिहास जो शूँता है वह होता है वह छोनफिक्ट if old और हम सभी को अगर मतलब लोग इतिहास को लेकर के एक उस कॉन्फिलिक्ट में इतिहास को प्लेस करने की कोशिश करते हैं और उसको आज के संदर्ब में इतिहास को बीच में लाकर के और उसको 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 बढ़ाना चाहते हैं तो पहली बात है कि मुझे, as a historian, अगर मैं ट्रेस करती हूं और temple desecration और temple destruction जो है वो भारती इतिहास में बड़ा मुद्दा रहा है लेकिन इसकी जो अगर हम जड़े देखें या अगर इसका इतिहास देखें तो इसका इतिहास सोमनाच से बहुत पहले से बिलकुल अगर हम जो जो early medieval India जिसे कहते हैं हम tripartite warfare तक भी जाते हैं तो हम देखते हैं कि क्यूंकि जो मंदिर जो पूजा के स्थान थे वो एक तरह से political power और उसके अलावा financial power wealth centers थे तो अकसर जो है जब एक राजा दूसरे राजा को हराते थे चाहे वो हिंदु राजा ही क्यों न हो वो कभी वहां से मूर्ती ले जाते थे और मूर्ती ले जाकर के अपने राज़ानी में लगा देते थे क्योंकि इससे यह साबित होता था कि हम बिल्कुल अलग अलग जगा हमारे treasures मिलेंगे देखने को तो अब यह जब हम देखते हैं कि इस लंबे इतिहास को देखते हैं तो दरसल जो जिस तरह से हम मद्यकाल की जो घटनाए हैं जो temple desecration की या temple destruction की जो घटनाए हैं अगर हम उनको उसके एक लंबे इतिहास के तौर देखें तो वो add करती हैं जो पहले घटनाए हुए उनके साथ में जुड़ जाती हैं यह कोई नई बात नहीं थी पहले से होती आ रही थी और आगे के समय में भी हुई दूसरी बात यह है कि इस पे कोई दो राय नहीं है कि temple desecration or temple destruction मद्यकाल में भी हुआ इस तरह से temple construction भी तौर पर वो हुआ धर्म का प्रचार करने के लिए इतना नहीं जब जितना की अपनी जो विजय है उसको establish करने के लिए आम तौर पर हुआ दूसरा हम यह देखते हैं कि particularly जब हम मुगलकाल में आते हैं तो जो मतलब जो संख्या हैं जिस तरह की हम देखते हैं कि कितने temples का में यह भी देखना चाहिए कि कितने मंदिरों का निर्मान इसकाल में साथ में हो रहा था कितनी patronage जो है जैसे वैशनव जो संप्रदाय है अगर हम देखें कि मुगल बादशाहों की जो patronage थी चाहे वो मत्हुरा में हो चाहे वो ब्रज एरिया में हो चाहे वो अन्य जगों में हो एक जबरदस patronage जो है इन मंदिरों के प्रतिभी साथ में होती थी तो यह एक तरह से give and take जो है एक तरह से वो चलता रहता था मुगल काल में हुआ और औरंगजेब के समय में भी patronage मिला औरंगजेब के समय में भी कुछ patronage जिन जगों में चलता रहा था उन जगों में चलता रहा कुछ जो है जो important temples का destruction जो उनके साथ में जो जोड़ा जाता है औरंग जेब को उसके भी अलग-अलग किसम के कारण जो है इतिहासकार देते हैं कुछ जो है वो politics से जोड़ करके देखते हैं हालां कि यह हमें समझना चाहिए कि दो समुदायों के बीच में जो difficult relationship Hindu और मुसल्मान के बीच में वो उसकाल में भी थी और यह हमें समझना चाहिए कि औरंग जेब को यह न समझ आया हो कि इसका एक जो है impact समुदायों के आपसी relations पर पढ़ता है यह कहना जो है थोड़ा सा मत कि औरंग जेब को यह नहीं समझ आ रहा है कि इतना मतलब अगर हम इस यानवा पर इसके पारण जो है इसके पॉलिटिकल मूव है यह कहना थोड़ा सा मतलब it is it is difficult to believe लेकिन यह इतिहास की शिक्षक के तौर पर जो मैं कह सकते हूं वो यह है कि जब हम आज की समय में जो करने की कोशिश करते हैं कि हम दुबारा बनाएंगे यह कुछ करेंगे तो इतिहास का एक खास मकसद होता है उस एक परफस होता है जो घटनाए पास्प में हो गई उनको समझने के लिए कुई एक टॉफ पॉइंट तो होना चाहिए कि उसके पीछे नहीं जाएंगे क्यूं कृश Lukasiakarik का एक उपिनियन है? लिए नौग से वो सोशल मीडिया है चाहिए वो टैलिविज्он है दुनियां का एच मरी सबसें बड़ा रूनिवसिटी उस में सबसे जयादा बाध जो है आज बीस साल पेले तीस साल पेले जो है जो भी था जो एक social media तो नहीं था, उस समय में colonialism हमारे लिए एक बड़ा important मुद्दा था, हम कुछ साल पहले आजाद हुए थे, तो school के बच्चों को या college में, हमारे लिए एक बड़ा मुद्दा था कि हम गुलाम थे और आज हम आजाद हो गए, आज के समय में देखती हूँ कि गुलामी का period भी बढ़ गया, मतलब 1200 साल का की गुलामी का period उस गुलामी को, जिसको हम गुलामी जिसको दरसल कहना चाहिए, जो colonialism है, हम उसके बारे में बात ही नहीं करते हैं, उसको तो हम modernization का दौर बानते हैं कि अब रेप्रेजेंटेटिव उसके समाज, हमारे समाज में है नहीं, अब मतलब आप क्या करेंगे, बिटिश टेटेटिव अब हिंदुस्तान में एक सर्टन परसेंटेज आप मुसलमान दिखते हैं तो वो उनके रेप्रेजेंटेटिव हो गए, बिलकुल तो चुनाओ जीतने के लिए हम जो दूसरे जो कमुनिटी हैं हिंदु कमुनिटी उसमें से अपने सपोर्ट को इंक्रीज करने का हमको एक तरीका दिखता है कि हम उसको विलिफाई करें बिलकुल तो उस संदर में मुझे ऐसा लगता है कि हम बच्चों को भी क्लास में कहते हैं कि कोई भी सवाल जो है वो अपने आप नैचरल ही नहीं उठता तो किस समय में कौन सा सवाल जरूरी हो जाता है हम इतनी जादा बात मद्यकाल की क्यों करते हैं आज के समय में हम अकबर के बारे में राना प्रताप के बारे में शिवा जी के बारे में इतनी ज्यादा जो है आज हमारे समय के लिए इतने इंपोर्टन्ट हीरोज क्यों हो गये हैं यह सोचना जो है इतिहास के चात्रों के लिए या जो लोग इतिहास में क्लेम करते हैं कि वो समझने की क बात को कंक्लूड किया कि समझना बहुत जरूरी हो गए आज के तारिक में कि ये सवाल अब इतनी तेजी से क्यों उठाया जा रहा है मेरे ख्याल से औरंग्स विब के बारे में आपने जिस तरह से समझाया कि हमको मल्टी लेड तरीके से देखना पड़ेगा ब्लैक और वाइट में नहीं लेकिन उनकी ग्रे एरियाज को समझना पड़ेगा तो हमाई साथ आके इस कारिकर में बातचीत करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और मैं उमीद करता हूँ कि ये ग्रे एरियाज और ये जो सवाल क्यों उठाया जा रहा है सिर्फ सवाल से नहीं जूजना लेकिन उस सवाल से जुड़े हुए कि ये सवाल आज क्यों ये क्यों बोला जा रहा है काशी विशुनात टेंपल कॉरिडॉर के इनाग्रल में कि औरंगजेब शिवाजी इस तरह के क्यों जक्स्ट पोजिशन्स हो रहे हैं आप सोचिए इसके बारे में आपको जवाब जरूर मिलेगा ये कारिकरम देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद